बच्चों, आज हम लोग नया चैप्टर पढ़ रहे हैं प्रॉपर्टीज़ ऑफ मैटर में इलास्टिसिटी। तो इलास्टिसिटी क्या हुई, इसको हिंदी में कहते हैं प्रत्यास्थता। तो इलास्टिसिटी का अर्थ एक तरह से आप इसको रबर बैंड से समझिए। जैसे रबर बैंड को हम लोग खींचते हैं तो फिर वो वापस अपनी जगह पर आ जाता है। स्प्रिंग की प्रॉपर्टी, मैंने स्प्रिंग का प्रैक्टिकल करके भी आपको जब हम लोग स्प्रिंग की एनर्जी पढ़ रहे थे तो उसमें सिखाया था। खींचते हैं तो वो अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगाते हैं, उसकी प्रॉपर्टी क्या होती है, अगर हम स्प्रिंग को, जैसे ये स्प्रिंग है, इधर को खींचें तो ये वह जैसे हम फोर्स को हटाते हैं तो वह फोर्स हटाते ही अपनी ओरिजिनल पोजीशन में आ जाता है, ओरिजिनल कंडीशन में आ जाता है। हालाँकि ज़्यादा जब खींचते तो उसमें एक कंडीशन ये भी होती थी कि फिर ये कुछ लंबा हो जाता था, ओरिजिनल कंडीशन में नहीं आ पाता। तो पहले हम लोग जानते हैं कि इलास्टिक इलास्टिक बिहेवियर क्या होता है। तो इलास्टिक बिहेवियर क्या है कि जैसे जब हमने किसी बॉडी पर फोर्स लगाया, मान लिया कि स्प्रिंग को ही एग्जाम्पल के रूप में ले लें, स्प्रिंग पे जैसे हम जब फोर्स लगाते हैं, माना इधर को मैंने खींचा तो क्या होता है कि स्प्रिंग कुछ लंबा हो जाता है, इसका शेप बिगड़ जाता है, है नहीं, इसका शेप बिगड़ गया। तो जिस फोर्स के कारण किसी बॉडी का शेप बिगड़ता है उस फोर्स को कहते हैं डिफॉर्मिंग फोर्स। हिंदी में कहते हैं इसको विरूपक बल, यानी कि जिस जो किसी का शेप बिगाड़ता है या उसको विरूपक या डिफॉर्मिंग फोर्स कहते हैं। तो डिफॉर्मिंग फोर्स लगाने पर बॉडी का शेप बिगड़ता है और इस फोर्स के हटाती बॉडी अगर अपने प्रीवियस जो उसका शेप है उसको जब रिगेन कर लेती है तो, तो इस प्रॉपर्टी को कहा जाता है इलास्टिक प्रॉपर्टी या इलास्टिक बिहेवियर कहा जाता है। अब इसी कंडीशन पे हमारे पास तीन तरह की बॉडीज़ होती हैं जिसको अब हम लोग समझते हैं। जैसे हमने एक तो पहले पढ़ चुके हैं जिसको हम कहते हैं रिजिड बॉडी। जब हमने मोमेंट ऑफ इनर्शिया वाला चैप्टर पढ़ा था तो वहाँ पे हमने रिजिड बॉडी बॉडीज़ पढ़ी थी, या जिसको हम दृढ़ पिंड कहते हैं। तो रिजिड बॉडीज़ क्या होती हैं कि जब इस पर डिफॉर्मिंग फोर्स लगाया जाता है तो इसके जितने भी मॉलिक्यूल्स होते हैं उनके बीच में कोई भी इंटरमॉलिक्यूलर जो डिस्टेंस है उसमें कोई भी चेंज नहीं आता, यानी कि एक दूसरे के रिलेटिवली इनकी पोजीशन में कोई भी चेंज नहीं आता। तो रिजिड बॉडी क्या हुई कि जिस बॉडी में हम डिफॉर्मिंग फोर्स लगाएं और माना उसका शेप बिगड़ भी जाए, लेकिन उसके जो जितने भी उसके छोटे छोटे पार्टिकल्स, अगर हम इसको कई सारे छोटे छोटे पार्टिकल्स से मिलकर बना माने तो इनमें एक दूसरे के रिलेटिवली कोई भी चेंज या पोजीशन का चेंज नहीं आता है। इसको हम रिजिड बॉडीज़ कहते हैं। तो जब इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंस में कोई चेंज नहीं आएगा तो इसका सीधा सा अर्थ क्या है, ये कब हो सकता है, तभी जब इस बॉडी का शेप ना बिगड़े। तो सीधी सी बात है, रिजिड बॉडी को हम ऐसे भी कह सकते हैं कि ये फोर्स इस पर लगाया जाएगा तो इसके शेप और इसके जो भी उसमें कोई भी चेंज नहीं आएगा। इसके अलावा एक दूसरी बॉडीज होती हैं इलास्टिक बॉडीज, जो हम पढ़ने वाले हैं अब। इलास्टिसिटी चैप्टर है तो एक बॉडीज हो जाएंगी इलास्टिक।
तो इलास्टिक बॉडीज़ क्या होगी, जब जिसमें फोर्स लगाया जाए उसका शेप बिगड़े और फोर्स को हटाते ही वो अपने पुराने शेप को रिगेन कर ले, ये तो इलास्टिक बॉडीज़ होगी। फिर एक होती हैं प्लास्टिक बॉडीज़। तो प्लास्टिक बॉडीज़ क्या हुई कि जब इनमें फोर्स लगाया जाए इनका शेप बिगड़ जाए और फोर्स के हटाने के बाद ये अपने शेप को गेन ना करे, यानी कि इनकी आकृति पूरी की पूरी बिगड़ जाए। अब बाई नेचर ना तो कोई भी बॉडी पूरी तरह से रिजिड है, ना कोई इलास्टिक है कम्प्लीटली है, ना कोई प्लास्टिक होती है। तो ये लगभग इसके आसपास ये माना जाता है कि जैसे कुछ बॉडीज ऐसी हैं जो इसके आसपास बिहेवियर दिखाती हैं। तो कम्प्लीटली कहें तो ना तो कोई इलास्टिक है ना कोई प्लास्टिक। तो अगर हम इसको समझें कि हमारे पास नेचर में जितनी भी बॉडीज़ हैं वो सब क्या है, वो इन दोनों के बीच में करती हैं, यानी कि उनकी लिमिट इलास्टिक और प्लास्टिक के बीच में है। कोई ना तो कम्प्लीटली इलास्टिक है ना कम्प्लीटली प्लास्टिक है। सिमिलरली कोई बॉडी कम्प्लीटली रिजिड भी नहीं है। अब इसमें ये माना जाता है कि थोड़ा बहुत ज़्यादा तो नहीं है, क्वार्ट्ज को और फॉस्फोरस ब्रॉन्ज है इसको लगभग लगभग हम लोग कम्प्लीटली इलास्टिक मानते हैं, क्वार्ट्ज और फॉस्फोरस ब्रॉन्ज को। इसी तरह से अगर हम बात करेंगे प्लास्टिक बॉडीज़ में, तो प्लास्टिक बॉडीज़ के एग्जांपल्स में तो वैसे तो कम्प्लीटली कोई भी बॉडी आपकी प्लास्टिक नहीं है, लेकिन जिसको हम कहते हैं मोम या वैक्स, वो लगभग इसकी रेंज में माने जाते हैं, गीली मिट्टी भी मानी जाती है। और रिजिड बॉडीज़ में तो मैंने कहा कि कोई नहीं है, थोड़ा बहुत ये मानते हैं कि जो जैसे हमारा डायमंड होता है, डायमंड सबसे ज़्यादा स्ट्रांग होता है, तो डायमंड को हम लोग रिजिड बॉडी की रेंज में रखते हैं। फिर इसके बाद आता है, इसके बाद एक टॉपिक आता है लिमिट ऑफ इलास्टिसिटी या प्रत्यास्थता की सीमा। तो ये क्या चीज़ है, इसको समझते हैं एग्जाम्पल से। मान लीजिए स्प्रिंग है, हमने इस पर फोर्स लगाया, फोर्स लगाने के बाद मान लिया जैसे हमने फोर्स लगाया और इसकी लेंथ कुछ इंक्रीज कर गई, ठीक है, माना इतनी हो गई। अब अगर हम इस फोर्स को हटा दें और अगर ये अपने को रिगेन कर लेता मान लिया, ठीक है, फिर हमने फोर्स को बढ़ाया और इसकी लंबाई को और ज़्यादा बढ़ा दिया, इसने माना अपने शेप को पुराना फिर से रिगेन कर लिया। तो सपोज कीजिए कि जैसे यहाँ पर टेन न्यूटन का फोर्स था, माना यहाँ इसको बढ़ा के ट्वेल्व न्यूटन कर दिया, यहाँ थर्टीन हो गया, और इसके फोर्स को बढ़ाया और इसकी लेंथ अब बढ़ी। फोर्स हटाने के बाद मान लिया कि इसने अपनी पुरानी शेप को रिगेन नहीं करा, तो ये जो होगा यानी कि इससे पहले वाली कंडीशन, यहाँ पर अभी बॉडी अपने को रिगेन नहीं कर पा रही, तो इससे पह-, इससे जस्ट पहले की मैथमेटिकल वैल्यू जहाँ पर इसने अपनी को रिगेन कर लिया हो उसको कहते हैं इलास्टिसिटी की सीमा या प्रत्यास्थता की सीमा।
तो इससे क्या क्लियर हुआ कि जो हमारा डिफॉर्मिंग फोर्स है, ये उसकी बात हम कर रहे हैं। तो जैसे थर्टीन न्यूटन पर इसने अपने को रिगेन करा और ये सपोज थर्टीन पॉइंट वन न्यूटन पे अपने को रिगेन नहीं कर पाता है, तो थर्टीन वाली जो ल-, तो ये जो आपका डिफॉर्मिंग फोर्स है, तो इस फोर्स की जो ये लिमिट है जिस पर ये अपने को रिगेन कर ले रही है, उसको ही कहा कहा जाता है लिमिट ऑफ इलास्टिसिटी। इसके बाद क्या होगा, जब ये अपने को रिगेन नहीं करी तो हम कहेंगे अब इसमें जो इलास्टिसिटी की प्रॉपर्टीज थी अब वो नष्ट हो रही है। अब इसके बाद कुछ में छोटे-छोटे मैथमेटिकल टॉपिक हैं, जरा इनको क्लियर करते हैं। पहला होता है स्ट्रेस, जिसको हम प्रतिबल भी कहते हैं। तो ये होता है F upon A, stress is equal to force upon area. अब जब हम प्रेशर पढ़ते थे, जिसको हम दाब कहते थे, प्रेशर भी फोर्स अपॉन एरिया ही होता था। तो फॉर्मूला इसका भी वही है, डायमेंशन एन एल न्यू डायमेंशंस भी सेम रहेंगी, यूनिट भी सेम रहेगी, न्यूटन बाई मीटर स्क्वायर। तो अब प्रश्न उठता है कि स्ट्रेस और फोर्स में डिफरेंस क्या हुआ। स्ट्रेस और फोर्स में सिंपल सा डिफरेंस ये है कि जब प्रेशर जब होता है फॉर्मूला तो उसका भी यही होता है। प्रेशर में जो फोर्स होता है ये परपेंडिकुलर होता है, यानी कि लंबवत होगा। प्रेशर में जो फोर्स लगा गया लगेगा वो परपेंडिकुलर या लंबवत फोर्स लगता है। यहाँ पर फोर्स के लिए ऐसा कोई कंडीशन नहीं कि वो परपेंडिकुलर ही हो, वो किसी और डायरेक्शन में हो सकता है। मीनिंग क्या है कि ये प्रेशर का केस हो गया, ये फोर्स परपेंडिकुलर है, ठीक है ना। स्ट्रेस में क्या है कि फोर्स कैसा भी हो सकता है, ऐसा भी, ऐसा भी और परपेंडिकुलर भी, ठीक है। एक टॉपिक तो ये था सिंपल सा। इसके बाद इसमें अगला टॉपिक आता है स्ट्रेन या विकृति। तो स्ट्रेन का अर्थ कुछ नहीं कि जब हम डिफॉर्मिंग फोर्स लगा के जब बॉडी पे लगा रहे हैं तो क्या हो रहा है, नॉर्मली उसका शेप बिगड़ जा रहा है, ठीक है ना। यानी कि अब सामान्य भाषा में हम कहें अगर कोई बॉडी लेंथ वाली है तो फोर्स लगाने पे इसकी लंबाई में कोई चेंज आता है। इसी तरह से कोई बॉडी अगर एरिया वाली हो तो फोर्स लगाने पे इसके एरिया में कोई चेंज आएगा। जैसे हमारा एल था, सपोज लेंथ चेंज होके डेल्टा एल बढ़ गई। यहाँ पर एरिया ए था, सपोज कीजिए एरिया चेंज होके डेल्टा एल हो गया, यानी कि इतना इसमें चेंज आ गया। इसी तरह से किसी बॉडी का अगर वॉल्यूम की बात करें, माना इसका वॉल्यूम we था और फोर्स लगाने पे इसके वॉल्यूम में डेल्टा we का चेंज आ गया। तो जो स्ट्रेन है वो ये है कि इसकी ये डायमेंशंस होगी, जैसे इसकी डायमेंशन कहें डेल्टा एल डायमेंशन होगी और इसकी डेल्टा ए और इसकी डेल्टा we. तो चेंज इन डायमेंशन यानी कि उसकी जो भी उसकी इकाई है, चाहे लंबाई है या एरिया है या वॉल्यूम है, तो यहाँ पर हम विकृति को क्या कहेंगे, लंबाई में परिवर्तन और प्रारंभिक लंबाई। यहाँ हम कहेंगे change in area upon initial area, यहाँ हम कहेंगे change in volume upon initial volume. तो अगर हम इसकी डायमेंशन की बात करें, इसकी डायमेंशन भी एल, इसकी भी एल, तो इसकी क्या आ गई, नो डायमेंशन आ गई। एरिया की डायमेंशन एल टू, चेंज इन एरिया की डायमेंशन भी एल टू, एरिया की डायमेंशन भी एल टू, तो कैंसिल होके नो डायमेंशन। वॉल्यूम की डायमेंशन डायमेंशन एल थ्री और इनिशियल वॉल्यूम की डायमेंशन भी एल थ्री, तो इसकी भी नो डायमेंशन। तो यानी कि स्ट्रेन की क्या होगी, कोई भी डायमेंशन नहीं होगी। फिर इसी से निकलता है एक हुक्स लॉ। हुक एक मैथमेटिशियन थे और फिजिसिस्ट भी थे, उन्होंने एक वो रूल दिया था। वो रूल क्या दिया था, कंडीशन क्या थी कि जब आपकी फॉर शॉर्ट स्ट्रेन यानी कि लघु विकृतियों के लिए, यानी कि जब आप एरिया में या लंबाई में और या वॉल्यूम में जो चेंज है वो बहुत ज़्यादा नहीं करेंगे, कि क्या कंडीशन है फॉर शॉर्ट स्ट्रेन या लघु विकृतियों के लिए जो प्रतिबल है या जिसको हम स्ट्रेस कहते हैं, ये जो होता है स्ट्रेन के प्रोपोर्शनल होता है, स्ट्रेस प्रोपोर्शनल टू स्ट्रेन। और इसी का जो रेशियो आता है, इस रेशियो को हम लोग कहते हैं कोफिशिएंट ऑफ इलास्टिसिटी। ये कोफिशिएंट ऑफ इलास्टिसिटी होगी। तीन तरह के होते हैं, हम इसको बाद में डिस्कस करेंगे, फिलहाल हम जान लेते हैं स्ट्रेस और स्ट्रेन के रेशियो को ही हम लोग कोफिशिएंट ऑफ इलास्टिसिटी कहते हैं। अब हम एक ग्राफ पढ़ेंगे। तो बच्चों अब हम एक ग्राफ पढ़ेंगे कि behave elastic behaviour of a wire under an increasing load. Meaning क्या है कि आपके पास एक वायर है, इस पर जो लोड है, इस लोड को हम लोग समय के साथ क्या करेंगे, बढ़ाते जाएंगे। तो इसके बिहेवियर को पढ़ते हैं। ये बिहेवियर कुछ इस प्रकार का होता है, इसका ग्राफ होता है बड़ा इंपॉर्टेंट, वो ये है, ग्राफ कुछ इस तरह से आता है, स्टार्टिंग का ग्राफ एकदम स्ट्रेट आता है। तो ये क्या शो करता है, इसको समझना है हमें। ये ये शो करता है कि जैसे आपके पास एक वायर है और आपने इसके लोड को बढ़ाया और ये स्ट्रेट लाइन आ रहा है, ये ग्राफ बनता है स्ट्रेस और स्ट्रेन के बीच में। यानी कि जब आपने इसमें लोड लग, लगाया तो आप स्ट्रेस नोट कर लेंगे और उसमें कितनी लंबाई में चेंज आया, माना शुरुआत में इतना चेंज आया, तो इस एल का, इस चेंज इन लेंथ का इसके साथ हम रेशियो निकालते जाएंगे। फिर हम वेट लोड को बढ़ाएंगे, फिर जो चेंज आएगा, माना आपकी बार चेंज डेल्टा एल वन आ गया और इनिशियल लेंथ तो इतनी रहेगी, और स्ट्रेस के साथ इसका रेशियो निकालेंगे। स्ट्रेस यहाँ पे इसका एरिया काउंट कर लेंगे और लोड बढ़ने के साथ उसका रेशियो निकालेंगे। तो यहाँ तक का ग्राफ ये शो करता है कि जो स्ट्रेस और स्ट्रेन उनका रेशियो बार बार सेम आएगा, यानी कि हर बार लोड बढ़ने पर जो स्ट्रेस आ रहा है और उस पर जो स्ट्रेन आ रहा है उनका रेशियो क्या आता है, हर बार यहाँ तक सेम आ रहा है। अब इसके बाद क्या होता है, कुछ समय के बाद तो बॉडी में क्या है, जैसे आपने स्ट्रेस और स्ट्रेन एक दूसरे के प्रोपोर्शनल आते हैं, बराबर उनका रेशियो है, तो जैसे ही आप फोर्स हट लोड हटाएंगे बॉडी अपने को रीगेन कर लेगी, यानी कि बॉडी में इस पॉइंट तक इलास्टिसिटी का प्रॉपर्टी भी एग्जिस्ट कर रही है। अब इसके बाद क्या होगा कि जब लोड ज़्यादा बढ़ाया जाएगा तो होगा क्या कि फोर लोड बढ़ने पर जो स्ट्रेन है वो ज़्यादा बढ़ जाएगा, लेकिन बॉडी अपने को फिर भी रिगेन कर लेगी। तो वो ग्राफ कुछ हम इस तरह से दिखाते थे, है नहीं। इसकी मीनिंग क्या है, जैसे यहाँ तक की प्रॉपर्टी की अगर मैं बात करूँ इस ग्राफ की, तो ये ग्राफ ये शो कर रहा है ए से लेके बी तक का पार्ट क्या शो कर रहा है कि बॉडी की जो लंबाई है अब स्ट्रेस और स्ट्रेन एक दूसरे के प्रोपोर्शनल नहीं रह गए, लेकिन बॉडी में इलास्टिसिटी का गुण है, यानी कि वो अपने को रीगेन कर ले रहा है। इसके बाद अब हम इसमें लोड को और बढ़ाते हैं और माना बढ़ा के वो कुछ इस प्रकार से आया था। मान लिया ये ग्राफ समथिंग लाइक इस तरह से बनता है और फिर ये ऐसे आ जाता है। तो यहाँ पर ये ग्राफ क्या शो कर रहा है, ये शो करता है कि जैसे बी तक बॉडी में कौन सा गुण था, इलास्टिसिटी का गुण था। हालांकि यहाँ पर इसकी ग्राफ में कर्व आ रहा है, स्ट्रेट का मतलब है कि स्ट्रेस प्रोपोर्शनल टू स्ट्रेन। इस वाले पार्ट में stress is not proportional to strain, यानी कि लंबाई में अब कुछ ज़्यादा चेंज आ रहा है जो स्ट्रेस के प्रोपोर्शनल नहीं हो रहा है, लेकिन बॉडी में इलास्टिसिटी का प्रॉपर्टी बची हुई है। इसके बाद हमने क्या करा कि अब इसमें लोड और बढ़ाया। अब लोड बढ़ाने के बाद क्या होता है कि अब लंबाई बहुत ज़्यादा बढ़ती है, माना ये सेकंड कंडीशन थी। थर्ड में क्या हुआ कि लेंथ में चेंज ज़्यादा आ गया और बॉडी अब अपने को रीगेन नहीं कर रही है, यानी कि उसमें इलास्टिसिटी का गुण क्या हो गया, अब समाप्त हो गया। तो वो कुछ पॉइंट माना ये सी तक आ गया, ठीक है ना। अब हम इसको जब मिलाएं तो आप देखिए खुद ही, आप इसको मिलाएंगे, देखो जैसे ये था, ये पैरेलल लाइन थी, इसी के पैरेलल हमने ये लाइन ड्रॉ करी, तो आप देखिए ये कहीं यहाँ जाके मिल रही, तो इसमें क्या आ गई, इतना परमानेंट विकृति या स्ट्रेन आ चुका है। ये जो पार्ट है ये शो कर रहा है कि इस पॉइंट तक जाते जाते जब उसमें इलास्टिसिटी का गुण नहीं रहा तो उसमें इतना परमानेंट स्ट्रेन आ चुका है। अब इसके बाद हमने लोड बढ़ाया और इसकी लंबाई फिर और बढ़ गई, और अब इसके बाद ये भी होता है कि ये इसका एरिया भी कम ज़्यादा हो जाता है, तो डी तक पहुंचते पहुंचते बॉडी का एरिया ही चेंज हो जाता है। और इसके बाद जब इसमें थोड़ा सा लोड और पड़ता है तो ये किसी पॉइंट पे जाके टूट जाती है, तो इसको कहा जाता है ब्रेकिंग स्ट्रेस। तो बच्चों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये ग्राफ के पॉइंट्स समझ में आए होंगे। आगे हम इसके नेक्स्ट टॉपिक नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे।